हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में बात करेंगे Stack के बारे में। Stack data structure. जैसे कि आप सबको पता है, हम लोगों ने Data Structure के अंतर्गत दो टाइप देखा था, एक Linear और एक नॉन Linear। तो Linear के अंतर्गत हम लोगों ने चार प्रकार देखा है, अरे और लिंक लिस्ट। ये दो टॉपिक पे मैंने पहले ही वीडियो बनाया हुआ है। यदि वो दोनों वीडियो नहीं देखे हैं, यहाँ आई बटन के क्लिक पे मैं लिंक दे रहा हूँ, जाइए उसको पहले अच्छे से समझ लीजिए। बच्चा Stack और क्यू, तो आज की क्लास में मैं आप लोगों को Stack बता रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्यू के बारे में बताऊंगा। इस प्रकार से हम लोगों का जो Linear का जो चार प्रकार है वो पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, क्लास स्टार्ट करने से पहले <clears throat> यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए आप, ताकि हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे जो बेल आइकन दिखता है वहाँ पे आपको ऑल का ऑप्शन मिलेगा, उसको सेलेक्ट जरूर करिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। एक बार फिर से मैं आपके सामने Data Structure का ट्री डायग्राम लेके आया हूँ। आप लोग इस डायग्राम को दो से तीन बार ज़रूर प्रैक्टिस करिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्री डायग्राम है। Data Structure के अंतर्गत जितने भी आपके यूनिट है, जितने भी आपके टॉपिक है, वो इस ट्री डायग्राम की मदद से ही बनेगा। तो जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, Data Structure दो प्रकार, एक होता है प्रिमिटिव जिसको हम लोग कहते हैं सिस्टम डिफाइंड या प्री डिफाइंड। डेटा टाइप के अंतर्गत हम लोगों ने इसके बारे में डिटेल में चर्चा किया हुआ है। डेटा टाइप का भी मैं लिंक यहीं पे दे देता हूँ, PLAYLIST बना हुआ वो भी आई बटन के क्लिक पे मैं दे देता हूँ, आप PLAYLIST में जाइए और सीक्वेंस में देखिएगा, क्योंकि होता क्या है कि लेक्चर वाइज वीडियो देखने से आपको कुछ चीज़ें जो है याद रहती है। सडनली आप Stack देखेंगे आपको पता ही नहीं है Linear क्या है, तो फिर आपको दिक्कत होगा। उसके बाद हम लोगों ने Non-primitive के अंतर्गत जिसको यूज़र डिफाइन कहते हैं, ये दो प्रकार है, मैंने दो कैटेगरी में बांटा है इसको, एक Linear और एक होता है आपका नॉन Linear। <clears throat> ठीक है, जहाँ पे डेटा एक सीक्वेंस में एक क्रमबद्ध तरीके से रहता है उसको हम लोग बोलते हैं Linear, मतलब लाइन से एक क्रमबद्ध तरीके से। उसको भी दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक स्टैटिक जिसका मान फिक्स रहता है, जिसका मान कभी नहीं बदलता, वो स्टैटिक है, जिसको हम लोग उदाहरण के तौर पे अरे और अरे के बारे में एक कंप्लीट लेक्चर मैंने बनाया हुआ है, आप उसको देख लीजिएगा। बात यदि Linear की ही करें तो Linear का डायनेमिक होता है जिसका मान समय के साथ बदल सकता है, मतलब आप चाहें तो उसको कंपाइल टाइम में बदल सकते हैं, रन टाइम में बदल सकते हैं। ये आपका तीन प्रकार होता है। और वैसे टोटल बात करें तो ये चारों के चारों Linear का ही जो है एग्जाम्पल है। <clears throat> क्लियर है क्या? जिसमें से लिंक लिस्ट भी मैंने कवर करा दिया है। आज मैं Stack की बात करूंगा, देन आने वाले क्लास में आपका क्यू पढ़ाऊंगा, जिससे आपका Linear का जो चार कंप्लीट उदाहरण है वो कंप्लीट आपका हो जाएगा।
क्लियर है? तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि जो Stack है वो dynamic linear non primitive data structure. समझ में आया क्या? मैं रिपीट कर रहा हूँ, यदि आपसे पूछे Stack किस प्रकार का Data Structure है, तो Stack जो है dynamic linear non primitive data structure. कैसे कहेंगे आप? या यूँ कह सकते हैं कि Stack एक non primitive linear dynamic data structure है। क्लियर हुआ क्या? क्योंकि Linear का दो भाग होता है बेटा, तो वो डायनेमिक और डायनेमिक के अंतर्गत होता है आपका Stack, और Linear कौन से कैटेगरी में आता है तो Non-primitive में आता है, और Non-primitive क्या है, एक प्रकार का Data Structure है। तो इसको ऐसे ही जो है सीक्वेंस में आपको परिभाषा लिखना पड़ेगा, <clears throat> non primitive linear dynamic data structure है आपका Stack. तो एक बार मैं Linear की परिभाषा फिर से रिपीट कर देता हूँ। Linear एक ऐसा Data Structure होता है जिसमें डेटा आइटम जो है एक रेखीय रूप में संग्रहित होता है, लाइन से डेटा को व्यवस्थित किया जाता है, एक डेटा दूसरे डेटा से एक रेखा के रूप में जुड़ा हुआ रहता है। एग्जाम्पल के तौर पर ये देख लीजिए, अरे है, लिंक लिस्ट है, क्यू है और आपका Stack है। क्लियर हुआ? डायरेक्ट बात मैं Stack ही करूंगा। तो Stack एक non primitive linear data structure होता है जहां डेटा को क्रमबद्ध तरीके से रखा जाता है। बट क्रमबद्ध तरीके से तो आप अरे में भी रख रहे थे, लिंक लिस्ट में भी रख रहे थे, तो इस फिर आपका आपका Stack कैसे डिफरेंस है, है नहीं भाई? देखिए अरे में भी आप सीक्वेंस में रख रहे थे, लिंक लिस्ट में भी आप डेटा को सीक्वेंस में रख रहे थे, तो फिर Stack की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो Stack कहता है डेटा को आप जरूर आप लाइन से रखिए, क्रमबद्ध तरीके से रखिए, बट मेरा एक सिद्धांत है जिसको आपको पालन करना पड़ेगा, वो सिद्धांत है आपका LIFO का सिद्धांत, LIFO, last in first out. कैसे देखिए, <clears throat> चलिए मैं आप लोगों को ना रिसेप्शन में ले चलता हूँ, पार्टी वगैरह चलते रहता है जहाँ इस प्रकार से प्लेटें रखी हुई रहती है। ये प्लेट रखी हुई है, जैसे ही आपसे कहा जाता है कि चलिए भाई भोजन स्टार्ट करिए, कुछ बंदे ऐसे आते जाते हैं और यहाँ से ऊपर में जो देखिए मान लीजिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर और ऐसे फाइव प्लेट रखी हुई है, तो जो पहले वाला बंदा आएगा, ये देखिए इसमें तीन चार बंदे ऐसे मैं लाइन से खड़ा करा देता हूँ, भाई ये लीजिए। तो ये देखिए जो पहला वाला बंदा आएगा वो पाँचवें नंबर का ऊपर का प्लेट उठाएगा और ये देखिए वो पाँचवें नंबर का प्लेट ऐसे उठा के चले गया। अब जो सेकेंड नंबर का जो बंदा आएगा, सेकेंड नंबर का बंदा आएगा वो चौथे नंबर का प्लेट को उठा के ले जाएगा, ये लीजिए ये भी उठा के चले गया। फिर जो ये देखिए ये जो तीसरे नंबर का बंदा आएगा वो ऊपर से एक प्लेट उठाएगा। मतलब चीज़ें समझ में आ रही क्या? इस प्रकार से प्लेटें रखी हुई थी, तो प्लेट हमेशा ऊपर से ऐसे उठाते जाते हैं लोग, ऐसा तो नहीं करते कि नीचे से उठाते हैं फिर ऐसे उठाते, नहीं, ऊपर से उठाते जाते हैं। और जब प्लेट जब पूरा खत्म हो जाता है तो वहाँ पर जो कर्मचारी रहते हैं, जो पार्टी में जो काम करने के लिए आते हैं, वो जो प्लेट वगैरह को खाना खाने के बाद जो रख दिए रहते हैं कहीं पर, आप ऐसे उसको फिर वो साफ़ वगैरह करने के बाद फिर से कैसे रखते हैं, फिर से ऐसे पहला नंबर का प्लेट, फिर ये दूसरा प्लेट, फिर तीसरा प्लेट, फिर चौथा प्लेट, ऐसे। तो देखिए <clears throat> Stack कहता है कि जो प्लेट सबसे लास्ट में आया था उसी को आप सबसे पहले क्या करिए, बाहर करिए, आउट करिए। समझ में आया क्या? तो कहता है कि stack last in first out के सिद्धांत पर कार्य करता है, अर्थात वह Item जो सबसे अंत में ऐड किया जाता है उसे सबसे पहले Remove कर दिया जाता है तथा जो Item सबसे पहले ऐड किया जाता है उसे सबसे अंत में Remove किया जाता है। एक और उदाहरण लीजिए, जैसे आप लोग कॉपी वगैरह चेक करने के लिए ऐसे जब सर बोलते हैं कि भाई जैसे क्लास वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा कॉपी चेक करने के लिए जमा करिए, तो देखिए ये कॉपी नंबर वन है, फिर ये कॉपी नंबर सेकंड है, फिर ये कॉपी नंबर थर्ड है। अब जब कॉपी चेक करना रहता है सर को तो वो ऐसे नीचे से नहीं उठाते हैं भाई, वो क्या करते हैं पहले तीसरे नंबर का कॉपी चेक करते हैं, देन सेकंड नंबर का, देन फर्स्ट नंबर के। समझ में आया क्या? यही है LIFO का सिद्धांत, Last In First Out. ये देखिए ए बी सी इस प्रकार से तीन प्लेटें रखी हुई थी, जब चौथा प्लेट मतलब डी को रखना था तो वो ऐसे ऊपर में रखेंगे, फिर पांचवा प्लेट ऐसे इस ऐसे रखेंगे। क्लियर हुआ क्या? समझ में आ गया क्या? जो सबसे अंत में ऐड होगा वो सबसे पहले बाहर आएगा और जो सबसे पहले ऐड हुआ था वो सबसे अंत में बाहर आएगा। ऐड मतलब जोड़ना, Remove करना मतलब उसको बाहर करना। तो Stack में किसी भी Item को जब आप ऐड करते हैं, डालते हैं तथा Remove करते हैं तो वो केवल एक छोर से होता है। भाई यदि मुझे कॉपी को रखना रहता है, हाँ आप बोलेंगे सर कॉपी वगैरह चेक करना रहता है, तो हम लोग क्या करते हैं कॉलेज वगैरह में, स्कूल वगैरह में, यदि एक स्टूडेंट के रूप में मैं बात करूँ तो कई बार क्या होता है कि अगर डांट ना खाना हो या आप नहीं चाहते कि सबसे पहले आपका कॉपी चेक हो, तो कुछ लोग ऐसे इसको हटा के नीचे में से रख देते हैं। बट ये एक एक्सेप्शन केस है। एक्चुअल में यदि हम इसकी बात करें तो ऐसा नहीं होता। Stack में हमेशा क्या होता है, नया प्लेट यदि डालना होगा, Insert करना होगा तो हमेशा ऐसे ऊपर में रखेंगे आप। नया प्लेट आएगा ऐसे ऊपर में रखा जाता है, और प्लेट यदि बाहर करना रहता है तो भी ऐसे ऊपर से ही किया जाता है। मतलब प्लेट को ऐड करना हो या डेटा को या Item को ऐड करना हो या डेटा को हटाना हो, हमेशा एक एंड से होता है और उसे हम कहते हैं Top End. मतलब देखिए यदि आपको डी को डालना था तो बेटा आप ऊपर में रखें, फिर यदि मैं कहूँ ई को डाल दो तो आप ई को यहाँ नहीं ऐसे डालेंगे, कहाँ डालेंगे आप बेटा ई को, ई को आप यहीं डालेंगे। अब यदि जैसे मैं कहूँ कि ई प्लेट को बाहर निकालो या ई कॉपी को बाहर निकालो तो आप यहीं से निकालेंगे, फिर डी को बाहर निकालेंगे, फिर सी को, फिर बी को, फिर अंतिम में ए को, इस प्रकार से। तो डेटा जोड़ना हो या घटाना हो हमेशा कहाँ से होता है, ऊपर से होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं टॉप से बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए <clears throat> ऑपरेशन की बात करें तो Stack में दो प्रकार का ऑपरेशन होता है बेटा, एक होता है Push, एक होता है Pop. तो Push मतलब जैसे होता है ना धक्का देना, तो Push मतलब होता है ढकेलना, मतलब Item को जब Insert करना हो, जैसे ये देखिए ये आपका ऐसे इस प्रकार से एक आपका ये देखिए खाली आपका Stack है ये, ठीक है, ये Stack है। अब इसे मैंने आपको कहा कि ए बी सी को आप क्या कर दो, Insert करो। तो पहले आप क्या करोगे, ए को Push करोगे, ए यहाँ चले जाएगा, फिर आप बी को Push करोगे, बी ऐसे चले जाएगा, फिर सी आएगा और सी को आप ऐसे करेंगे इस प्रकार से। तो जब Stack में Item को Insert करना रहता है तब आप Push ऑपरेशन करते हैं। और देखिए मान लीजिए आपके Stack की साइज बेटा तीन है, <clears throat> बात को समझिएगा कितना है यहाँ पे बेटा साइज तीन है, तो आपने ए बी सी को रख दिया। अब मैं यदि आपको कहूँ कि ये डी और ई को रख दो, यहाँ जगह दिख रहा है क्या आपको? बिल्कुल जगह नहीं है। तो अब क्या होगा, डी और ई को आप Insert कर पाएंगे क्या? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे भाई, क्यों? क्योंकि Stack में जगह खाली नहीं है। तो कहता है।
कि जब आपका Stack पूरी तरीके से भर जाता है तब हम उसको Overflow कहते हैं। जब वह पूरी तरह भरा हुआ हो तब की स्थिति में उसको हम Overflow कहते हैं। जैसे कि आपके छत में पानी की टंकी रखी होगी, सिंटेक्स वगैरह रखा रहता है, जब पानी पूरा पूरा भर जाता है बेटा तो Overflow होने लगता है, पानी बहने लगता है। वैसी स्थिति Stack में भी आती है, यदि Stack पूरा पूरा भर जाता है तब उस स्थिति को Overflow कहा जाता है। उसी प्रकार से जब Stack में से आपको देखिए जैसे ए बी और ये सी तीन डेटा Item था, आपको मैंने कहा कि हटाते जाइए डेटा, तो सबसे पहले सी को हटा दिए, क्या बचा, बी और ए बचा। फिर आपने बी को भी हटा दिया, फिर क्या बचा, ए बचा। ए को भी बाहर निकाल लीजिए। जब आप सब Item को बाहर निकाल लेंगे तब आपके पास क्या बचेगा बेटा, खाली Stack बचेगा। आपके पास तीन डेटा Item था Stack में और आपने तीनों के तीनों डेटा को बाहर निकाल लिया। अब आपका Stack देखिए बिल्कुल खाली दिख रहा है। तो एक ऐसी स्थिति आती है, <clears throat> Pop कहता है कि जब Stack में से डेटा को Delete किया जाता है तब उसको Pop कहते हैं। Stack में डेटा को Insert किया जाता है उसको Push कहते हैं। Push मतलब धक्का लगाना, मतलब डेटा को अब अंदर डाल रहे हैं, ऐसा समझिएगा बात को। तो Push और बाहर निकाल रहा मतलब Pop. जब पूरा पूरा Stack भरा हुआ रहता है तब उस स्थिति को कहते हैं Overflow. मतलब देखिए ए बी सी भरा हुआ है, अब नया डेटा Item आ ही नहीं सकता, ठीक है। और जब आप इस Stack से पूरा डेटा Item को बाहर निकालेंगे, अब आपके Stack में कुछ भी चीज़ नहीं रखा हुआ है, जब आपका Stack पूरा पूरा खाली हो जाता है तब उस स्थिति को कहते हैं हम Underflow, Underflow कहते हैं। समझ में आया क्या? ये दो मुख्य आपका ये ऑपरेशन था। अब मैं इस ऑपरेशन को स्टेप बाय स्टेप आपको समझाता हूँ। तो देखिए Push ऑपरेशन क्या कहता है। सबसे पहला <clears throat> स्टेप वन, कैसे आप कैसे Insert करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप जो है Stack को चेक करो, Stack के स्टेटस को चेक किया जाता है कि भरा हुआ तो नहीं है। जैसे उदाहरण के लिए देखिए, मान लीजिए इस Stack की साइज फोर है, मान लीजिए, ठीक है। देखिए one two three A B C रखा हुआ था बेटा। अभी मान लेते हैं चौथा नंबर का हमारा जो बॉक्स है वो खाली है। तो हमें यदि Push करना है तो Push ऑपरेशन करने से पहले, नया डेटा Item को जोड़ने से पहले, जैसे मेमोरी मोबाइल के मेमोरी मोबाइल की भाषा में समझा रहा हूँ आपको। देखिए आपके मोबाइल की मेमोरी पूरा भरा हुआ है, आपका फ्रेंड कोई वीडियो भेजता है, कोई मूवी भेजता है, कोई ऑडियो क्लिप भेजता है, तो आपका क्या कहता है, मेमोरी में जगह है ही नहीं बोलता है ना। तो सबसे पहले यदि आपको कोई मूवी वगैरह चाहिए, गाना वगैरह चाहिए, पिक्चर वगैरह चाहिए, तो आप मेमोरी को पहले चेक करते हैं ना। बस वैसे ही यदि Push करना है, डेटा को डालना है, तो आप पहले चेक करिए कि भरा हुआ तो नहीं है। यदि आपको मेमोरी पूरा पूरा भरा रहता है <clears throat> तो आपका फ्रेंड क्या डेटा भेज पाएगा, क्या आपको मूवी भेज पाएगा, नहीं भेज पाएगा। बोलेगा भाई मेमोरी फुल हो चुका है, आप पुराना वाला कोई डेटा को Delete करो, ऐसा मैसेज आता है ना। तो पहले आपको यदि डेटा डालना है तो आप पहले स्टेटस को चेक करते हैं कि भरा हुआ तो नहीं है। यदि फुल है बेटा, फुल है तो क्या हो जाएगा, वो एग्जिट कर देता है कि भाई मेरे पास जगह नहीं है, मतलब एग्जिट कर देगा, बाहर निकल जाएगा। लेकिन यदि फुल नहीं है, जगह खाली है, डेटा एलिमेंट को ऐड करने के लिए आप क्या करेंगे भाई, यदि जगह खाली है मतलब आपका डेटा भरा, मतलब आपका Stack में साइज भरा फुल नहीं हुआ है, तो आप क्या करिए, जो भी डेटा जैसे डी को डालना है आप उसको ऐड कर दीजिए, लेकिन कहाँ ऐड करेंगे बेटा, टॉप में ऐड करेंगे, सबसे ऊपर ऐड करेंगे, ठीक है। अब आप कहेंगे पहले मैं बताऊँ कितना भरा है, तो आप बोलेंगे कि वन टू थ्री तक भरा हुआ है। तो जो डी आएगा उसको क्या दे देंगे आप, एक वैल्यू बढ़ा देंगे, पहले तीन तक था, आप क्या बोलेंगे, आप पूरा चार तक ऐसे भर गया। उसी को लिखा है वैल्यू को एक इंक्रीमेंट कर देंगे, इंक्रीमेंट का मतलब बढ़ाना। पहले मैं आपसे पूछता तो आप क्या बोलते हैं सर तीन तक भरा हुआ है, तो अब कित कहाँ तक भरा हुआ है बताएंगे आप, तो आप बोलेंगे अब चार तक भरा हुआ ये कह रहा है। क्लियर हुआ क्या? और उसके बाद जैसे ही आप अपना क्या करेंगे, डेटा को Push करेंगे, आपका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाएगा। Push करना है, पहले चेक करो जगह है कि नहीं है, हाँ भाई जगह है तो आप क्या करिए, नहीं है तो बाहर निकल जाइए, और है तो उसको जगह दे दीजिए जी। और जगह दे देंगे तो कहाँ पे उसको रखेंगे, तो ऊपर में रखेंगे। कहाँ रखते हैं हम, हमेशा टॉप में रखते हैं। और उसके बाद क्या कर देते हैं, उसका मान को एक बढ़ा देते हैं, और अंतिम में ऑपरेशन आपका कंप्लीट हो जाता है। जैसे कि देखिए डी को हमने चौथे नंबर पर Push कर दिया है, <clears throat> ठीक है। अब करते हैं Pop ऑपरेशन। Pop करना मतलब जैसे देखिए एक दो तीन चार डेटा रखा हुआ था, अब मुझे Pop करना तो मैं क्या करूँगा, जैसे मान लीजिए मुझे डी को निकालना है, चलिए सबसे पहले क्या करिए, चेक करता है कि Stack खाली तो नहीं। भाई देखिए खाली तभी होगा जब Stack आपका भरा रहेगा, तो सबसे पहले आप चेक करो कहीं खाली तो नहीं है। हाँ भाई यदि खाली है तो आप बाहर निकल जाए, बोलेंगे नहीं भाई आपका तो Underflow है, Stack में कुछ है ही नहीं, मैं क्या बाहर करूंगा, कोई डेटा को मैं बाहर निकाल ही नहीं सकता। हाँ लेकिन यदि डेटा खाली नहीं है, यदि Stack खाली नहीं है तो आप क्या करेंगे, सबसे ऊपर से टॉप में से जो भी टॉप में आपका डेटा एलिमेंट रखा हुआ है उसको आप Delete कर दीजिए और मान को एक घटा दीजिए। पहले मैं आपसे पूछूँ कितना डेटा रखा हुआ है बेटा, तो आप बोलेंगे सर चार रखा हुआ है। तो मैंने कहा भैया आप एक Pop ऑपरेशन परफॉर्म करके बता दीजिए, तो आप कहेंगे सर मैंने डी को Pop कर दिया, डी को बाहर निकाल दिया, अब मेरे पास कितना वैल्यू रखा हुआ है, तो बेटा आपके पास है तीन, मतलब आपने एक वैल्यू को डिक्रीमेंट कर दिया। डिक्रीमेंट करना मतलब आपने एक मान आपका कम हो गया है। क्लियर है क्या? उसके बाद आपका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है। यदि मैं आपसे कहता हूँ एक बार और Pop ऑपरेशन करो, तो आप इसमें ऑपरेशन काम परफॉर्म करते हैं और आप क्या करते हैं, सी को भी Pop कर देते हैं, अंत में क्या बचता आपका ए और बी बच देता, और आप कहते हैं सर अभी आपका मान दो है। फिर बी को निकालते, फिर आपका ए बच जाता, अंतिम में आप ए को निकालते, फिर आपका Stack खाली हो जाता, और जब Stack खाली हो जाता तब उसको क्या कहते हैं बेटा, Underflow. वेरी गुड, क्या कहते हैं, Underflow. क्लियर हुआ क्या? तो चलिए आज की क्लास को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। Stack को अच्छे से पढ़ लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकंड यूनिट में आपका ये जो है सेकंड यूनिट का भी ये भाग चल रहा है, क्लियर है ना आपको? एक पूरा का पूरा एक तीसरा यूनिट है जो आपका Stack पर बेस्ड है, जिसमें मैं कुछ चीज़ें और आपको ऐड करके बताऊंगा। उस टाइम पे Stack को एक बार फिर से रिपीट करूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा, अच्छा लगा तो यस लिखिएगा, पसंद नहीं आया तो नो लिखिएगा। सभी के सभी बच्चों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप यस या नो करके जरूर कमेंट करके बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।